अमस्सकार शसरीकाल अदाव जयहिन मैं हूँ आपका दल्फिर दुसांज और आप देख रहे हैं इनकलाव जंदावाद तो दोस्तों इनकलाव जंदावाद चैनल में अक्षर ही जातियों के बारे इस पर वीडियो डाली थी तो आज में वीडियो डाल रहा हूँ कि बिहार में किस-किस जाती की कितनी-कितनी अवादी है। बिहार में सभी जातियों कि कितनी कितनी आवादी है इस पर वीडियो डाल रहा हूँ अमीद है आपको बहुत पसंद आएगी अगर आप मेरे चैनल में पहली बार आएं तो चैनल को सस्क्राइब कर लें ये लाल बटन को दबा दें जो नीचे है और साथ में घेंटी बला जोईन किया है आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद जिन्हों ने जोईन किया है तो आएए हम बिहार के बारे में बिहार में किस-किस जाती की कितनी कितनी जन संख्या है ये वीडियो डाल रहा हूँ आगे फिर मैं बताऊंगा बिहार में किस-किस धरम की कितनी कितनी आव बिहार में 224 में किस जाती की कितनी कितनी जनसंख्या है पर उससे पहले हमको जानना पड़ेगा कि भारत की अवादी कितनी है तो भारत की अवादी जो 224 में है वो है एक अरब और 44 करोड के करीब भारत की अवादी है और अब हम जानेंगे कि बिहार की अवादी 211 में कितनी थी थी तियोव कितनी है तो 221 में थी विहार की जो अवादी वो थी 10- 토ra 40,49,452 10,44,49,452 जो है विहार की 2011 की जनगन्ना में आवादी थी विहार की अब 2024 में हो गई 13,07,025,310 13, speaker 7,04,310 10 जो है बिहार की 224 में अवादी हो गई तो अब बात करते हैं दोस्तों हम की अलग-अलग जातियों की कितनी जनसंक्या है और उनका कितना परसेंट है तो सबसे पहले बात करते हैं सबसे जादा जनसंक्या जो है वो है जादब जाती की जादब जाती की जो लोग है वो है 14.2 परसेंट 14.2 परसेंट लोग जो है वो यहां पर रहते हैं और इनकी कुल अबादी है एक करोड़ 86,50,110 एक करोड़ 86,50,110 जो है जादव जो जाती की अबादी विहार में 224 में है अब बात करते हैं कुछ वहाँ कुछ वहाँ और कोईरी जाती जो है इनकी परसेंट है 4.21 परसेंट जो है कुछ वहाँ और कोईरी जाती जो है वह परसेंटेज है अब 2024 में इनकी जनसंख्या है 55,6113 जो है इनकी कुश्वाहा और कोईरी जो जाती की जो है बिहार में 2024 में जनसंख्या है तो अब बात करते हैं कुर्मी जाती की कुर्मी जाती जो है इसकी परसेंटज है 2.87% और इसकी अवादी है 37,62,979 जो है कुर्मी जाती की जनसंख्या विहार में 2024 में है अब बात करते हैं बरामन जाती की जाती का अनुपात है 3.65% 3.65% जो ब्रामन जाते का अनुपात है अब इनकी अवादी बीस होचोगिस में कितनी बनी 47,891,181, जो है बरामन जाती की बीस सोगईश में बिहार की अवादी है अब बात करते हैं लिखल जाती का जो उनपात है बिहार में और इसकी जंसंख्या है अब बात करते हैं मला और निशाद जाती की मिला और निशाद जाती की जो है अनुपात है वो है 2.60% अब उसके हिसाब से 224 में बिहार में इनकी जनसा क्या हो गई 34,094,094 जो है मला जो जाती की है वो जनसा क्या 224 में बिहार में हो गई अब बात करते हैं नोनिया जाती की नोनिया जाती का उनपात है 1.91% बिहार में अब 224 में इनकी जनसंख्या हो गई 24,98,474 जो है नोनिया जाती की बिहार में 224 में जनसंख्या हो गई अब बात करते हैं कानो जाती की कानो जाती का उनपात है 2.21% जो कानो जाती का बिहार में अनपात है अब इनकी जनसंख्या कितनी हुई 28,92,761 28,92,761 जो है कानो जाती की बिहार में 224 में अबादी हो गई अब बात करते हैं बानिया जाती की बानिया जाती का उनपात है 2.81% जो बानिया जाती का बिहार में उनपात है और इनकी अवादी हुई 30,26,912 बानिया जाती की 224 में बिहार की में जनसंक्या हो गई अब बात करते हैं भूमिहार, भूमिहार जाती का जो अनपात है 2.86% है, अब इनकी अबादी कितनी हो गई, 37,50,886 जो है भूमिहार जाती की जो है बिहार में 224 में अबादी हो गई अब बात करते हैं, राजपूत, राजपूत जाती का अनपात है 3.45%, 3.45% इनका अनपात है भिहार में, अब राजपूत जाती की 224 में जन्स का कितनी हो गई, 25,10,733 तेटी जो है राजपूत जाती की बिहार में जनसा क्या होई 2024 में अब बात करते हैं दुसाहंद जाती का अनपात है 5.81% 5.81% दुसाहंद जाती का जो है वो अनपात है अब इनकी अबादी 2024 में कितनी होगी बिहार में 69,43,000 जो है इस जाती की जो है वो बिहार में जन्सन क्या होगी बीस सो चौबीस में अब बात करते हैं मुस्खर जाती की मुस्खर जाती का उनपात है 3.08% 3.08% जो है मुस्खर जाती की उनपात है बिहार में अब 224 में इनकी अबादी होगी बिहार में 40,35,787 जो है मुस्खर जाती की बिहार में 224 में अबात करते हैं कशप जाती की कशब जाती जी जो अनपात है वो 0.60% है 0.60% जो है कशब जाती की जो अनपात है अब इनकी अबादी कितनी बनी 7,85,771 7,85,771 जो है वो कशब जाती की जो है वो अबादी जो बिहार में 224 में हो गई अब बात करते हैं चमार और रवदासिया जातियों की जो अवादी है वो उसका अनुपात है 5.25% जो इनका अनुपात है और इनकी अवादी हो गई बिहार में 68,69,664 जो है चमार और रवदासिय जातियों की बिहार में बीस सो चॉबीस में जन संख्या हो गई अब बात करते हैं सिख जातियों की जो शिख जातियों का अनुपात है वो है 011.001% अब इनकी अवादी कितनी होई एक लाग तर्तालीस हजार 797 चॉजर सथा जो है सिख जातियों की बिहार में अवादी हो गई बीस शुचॉवीस में अब बात करते हैं मुसलिम जातियों की मुसल्म जातियों की जो अनुपात है वो है 17.70% जो मुस्लिम जातियों की अनुपात है अब इनके अवादी कितनी हो गई 2.31.388.389 जो है मुस्लिम जातियों की 2024 में भिहार में जन संख्या हो गई अब करते हैं बहुत जातियों की बात बहुत जातियों का जो अनुपात है वो है 0.08% अब इनकी अवादी बिहार में 2024 में कितनी हो गई एक लाख चार हजार पांसो असी एक लाख चार हजार पांसो असी जो है बहुत जातियों की बिहार में बीस सो चौबिस में अबादी हो गई अब बात करते हैं जैन जातियों की जो जैन जातियां है उनका बात है जीरो पॉइंट जीरो नौ परसेंट जीरो पॉइंट जीरो नौ परसेंट अब इनकी अबादी कितनी बनी बिहार में बीस सो चौबिस में एक लाख सतारा हजार छेसो बावन जो है जैन जातियों की जो बिहार में बीस सो चौबिस में अबादी हो गई अब करते हैं इसाई जाती है जो है उनकी अबादी कितनी है इनकी अबादी है 65362 जो है इसाई जातीयों की जो है बिहार में ओबादी है तो दोस्तों ये तो तुरी बिहार की पूरी जनगलना की अलग अलग जाती हूंगी है कितनी कितनी जनसंख हैं screenshot आपको ये वीडियो बहुत अच्छी लगी होगी अगर आपको अच्छी लगी है तो अच्छा सा कमेंट दे दीजेगा बहुत मेहनत करके ये वीडियो बनाते हैं और साथ में मेरे चैनल को सस्क्राइब कर लीजेगा लाल बटन को दबा दीजेगा और साथ में घेंटी वाले बटन को दबा दीजेगा और साथ में इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर भी करना है तो ऐसे मेरे साथ बने रहना मैं आपकी जातियों के बारे गोत्रों के बारे में ऐसे इत्यास लेकर आता रहूँगा जानकरी लेकर आता रहूँगा ऐसे मेरे साथ बने रही है इंकलाब जिन्दाबाद जै भारत इंकलाब जिन्दाबाद